हेलो एवरीवन, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि थर्ड सेमेस्टर के जो आपके एग्जाम्स होंगे, अभी तो आप अपने फिलहाल सेकंड सेमेस्टर्स के एग्जाम दे चुके होंगे या थोड़े बहुत एग्जाम आपके बचे होंगे, लेकिन थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम आपके बहुत जल्द आने वाले हैं। अब आप सोचोगे कि भाई इतनी जल्दी कैसे, अभी तो हम सेकंड सेमेस्टर के भी नहीं दे पाए हैं पूरे। तो मैं आपको बताता हूँ बहुत ही डिटेल में, बहुत ही अच्छे से कि आखिर आपके कब से स्टार्ट होने वाले हैं थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम्स। तो मैं आपको एकेडमिक कैलेंडर दिखाने जा रहा हूँ जहाँ पे सेमेस्टर थ्री वालों के लिए भी सब कुछ दे रखा होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे लिखा है सेमेस्टर वन, थ्री, फाइव और सेवन, यानी कि आप अपना थ्री वाला अगर यहाँ से देखोगे तो आपकी क्लासेस सोलह अगस्त से स्टार्ट होती हैं सेमेस्टर थ्री की, और छः दिसंबर तक आप या मतलब बारह दिसंबर तक मान के चलो कि ख़त्म हो जाएगा आपका सेशन सेमेस्टर, और फिर आपके थ्योरी एग्जाम्स तेरह दिसंबर से स्टार्ट होते हैं। तो तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, आप मान के चलो, चाहे आप एस ओ एल से हो, एन सी वेब से हो या फिर आप रेगुलर से हो, आपके तेरह दिसंबर से एग्ज़ाम यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। और उसके बाद आपको ब्रेक मिलेगा एक जनवरी तक, ठीक है, एंड then उसके बाद दो जनवरी से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी सेमेस्टर फोर के लिए। और सेमेस्टर फोर के जो आपके एग्ज़ाम्स होंगे वो अगले साल होंगे दो हज़ार चौबीस के मई महीने में, ठीक है। तो ये आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट था बताना। और मैं आपको बता दूं कि ये अभी डेट शीट तो नहीं आई है, बट ये हमारे सामने जो था ये एकेडमिक कैलेंडर था। तो एकेडमिक कैलेंडर से हमें बहुत हद तक डिटेल्स पता चल जाती हैं कि आपके एग्ज़ाम आखिर कब होने वाले हैं। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। जय हिंद, जय भारत।